नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ध्यान रखने योग्य कुछ ज़रूरी बातें। नंबर एक, अगर अचानक से पेट में दर्द होने लगे तो एक गिलास गुनगुना पानी में थोड़ा सा काला नमक मिलाकर पी ले, तुरंत आराम मिल जाता है। नंबर दो, यदि आपके बदन में या टांगों में दर्द रहता है तो हल्के गुनगुने पानी में नहाना चाहिए, इससे दर्द में बहुत आराम मिलता है। नंबर तीन, सुबह का नाश्ता न करने वालों का दिमाग क्षतिग्रस्त हो जाता है। ऐसा लगातार करने से दिमाग की कार्य क्षमता घट जाती है, इसलिए सुबह का नाश्ता जरूर करें। नंबर चार, जो औरतें रात को एक गिलास पानी में दो चम्मच मेथी दाना भिगो कर सुबह खाली पेट इसके पानी का सेवन करती है तो यह उनके स्वास्थ्य के लिए बहुत फायदेमंद होता है। नंबर पाँच, केले के छिलकों का चेहरे पर रगड़ने से स्किन ग्लो करती है और आंखों के नीचे की सूजन को कम करती है। नंबर छः, चीनी, शहद और नारियल का तेल मिलाकर रात के समय ओठ पर लगाने से ओठ गुलाबी होने लगती है। नंबर सात, यदि आपके दांतों पर पीलापन है तो इसके लिए आम के पत्तों को दांतों से चबाकर फिर दांतों पर मल ले, इससे दांतों का पीलापन खत्म हो जाता है। नंबर आठ, गर्भावस्था में कीवी फल खाना बहुत फायदेमंद होता है। इसमें सॉलिड पर्याप्त मात्रा में होता है जो बच्चों के दिमाग के विकास में महत्वपूर्ण योगदान करता है। नंबर नौ, रोजाना सुबह खाली पेट तीन से चार काजू खाकर ऊपर से शहद चाटने से याददाश्त बढ़ती है और दिमाग की कमजोरी दूर होती है। नंबर दस, पत्ता गोभी में दूध के बराबर कैल्शियम होता है जो आपकी हड्डियों को मजबूत करता है। इस कारण जिन लोगों को दूध पीना पसंद नहीं है यह उनके लिए अच्छा विकल्प है। नंबर ग्यारह, कच्चे दूध में चीनी मिलाकर चेहरे पर मसाज करने से चेहरे पर चमक आती है और रंग साफ होता है। यह एक नेचुरल मॉइस्चराइजर है। नंबर बारह, एक चम्मच दही में चुटकी भर कॉफ़ी मिलाकर चेहरे पर मसाज करने से भी चेहरे का रंग साफ होता है। नंबर तेरह, खांसी से छुटकारा पाने के लिए पुदीने की चाय में नमक डालकर पिए, इससे पुरानी से पुरानी खांसी में आराम मिलती है। नंबर चौदह, गोलगप्पे खाने में जितने स्वादिष्ट लगते हैं उतने ही फायदे भी हैं। इसके सेवन से ब्लड शुगर कंट्रोल करता है, गैस की समस्या से छुटकारा मिलता है और मुंह में छाले होने की समस्या में भी आराम मिलता है। नंबर पंद्रह, गर्भावस्था में सेब खाने से बच्चे को अस्थमा की बीमारी से बचाया जा सकता है। नंबर सोलह, रिसर्च में पाया गया है कि तेज बुखार होने पर हींग का सेवन करने से बहुत ही जल्द आराम मिलता है। नंबर सत्रह, रोज़ाना दोपहर और रात के खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खाने से पाचन क्रिया बेहतर रहती है और गैस की समस्या भी नहीं रहती। नंबर अठारह, पनीर खाने से हमारी याददाश्त तो, तो तेज होती ही है। पनीर में पाया जाने वाले विटामिन बी मेमोरी को भी बढ़ाता है। नंबर उन्नीस, सौंफ और मिश्री खाने से आपका वजन कम होता है, साथ यह दिल की बीमारी से भी बच बचाव होता है। नंबर बीस, सुबह उठकर मुंह में पानी भरकर आंखों पर पानी के छींटे करते करने चाहिए, इससे आंखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर इक्कीस, अगर आप अपना वजन तेज़ी से कम करना चाहते हैं तो सुबह नाश्ते में मूंग की दाल का चीला खाना शुरू कर दें, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होती है जो वजन घटाने में काफ़ी महत्वपूर्ण होती है। नंबर बाईस, रुक कर बोलने वाले या हकलाने वाले व्यक्ति को जीभ के नीचे तेज पत्ता रखकर चूसना चाहिए, इससे हकलाना और तुतलाना दूर होता है। नंबर तेईस, अगर आपके घर में चूहे और आप उनसे बहुत परेशान हैं तो और उन्हें भगाना चाहते हैं तो इसके लिए चौहान के आगे में रास्ते में काला मिर्च पाउडर डाल दीजिए, देख देखकर आप खुद ही हैरान हो जाएंगे। नंबर चौबीस, दो चम्मच पुदीने के रस में थोड़ा सा नींबू का रस और एक चुटकी काला नमक मिलाकर एक हफ्ते तक सेवन करने से लीवर पूरी तरह से ठीक हो जाती है। नंबर पच्चीस, कोई भी मीठी डिश बनाते समय उसमें एक चुटकी नमक डाल देने से स्वाद उभर कर आता है। नंबर छब्बीस, दाल रोटी खाने से इंसान बहुत कम बीमार होते हैं। नंबर सत्ताईस, चने की दाल के पानी में मुंह धोने से चेहरे का रंग साफ होता है। नंबर अट्ठाईस, बाईं तरफ करवट लेकर सोने की आदत डालने, इससे दिल की बीमारी नहीं होती। नंबर उनतीस, बैठकर झाड़ू पोछा करने से पाचन क्रिया मजबूत रहती है और वजन कम करने में भी मदद मिलती है। नंबर तीस, दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर दर्द में आराम मिलता है। नंबर इकतीस, अगर आपको शुगर की बीमारी है तो सुबह खाली पेट करेले का जूस पिए। नंबर बत्तीस, रोज़ाना शाम को किशमिश के सेवन से शरीर को ताकत मिलती है। नंबर तैंतीस, रात की बची हुई रोटी में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। बासी रोटी को दूध के साथ खाने से अपच, गैस, एसिडिटी और पेट दर्द की समस्या में आराम मिलती है। नंबर चौंतीस, खाना खाने के बाद शरीर में खून का बहाव कम हो जाता है, जिसकी वजह से नींद आने लगती है।
इसके लिए दोपहर में खाना खाकर थोड़ी देर के लिए आराम करना चाहिए। नंबर पैंतीस, सुबह देर से उठने वाले इंसान के दिमाग की नसें कमज़ोर होती है और शरीर भी आलस में रहता है। नंबर छत्तीस, अगर अचानक से आपको ठंड लगने का एहसास होने लगे तो आप हल्का गुनगुना पानी में भी इससे बहुत आराम मिलता है। नंबर सैंतीस, ज़्यादा चाय पीने की आदत हड्डियों को कमज़ोर बना देती है। चाय का सेवन कम से कम करें, इसकी जगह आप ग्रीन टी पी सकते हैं। ग्रीन टी की स्वास्थ्य के लिए बहुत ही लाभदायक होती है, वजन कम करने में भी मदद करती है। आप दिन में दो कप ग्रीन टी पी सकते हैं। बहुत ज़्यादा ग्रीन टी की सेवन नुकसानदायक होती है। नंबर अड़तीस, नाखूनों पर नारियल के तेल मालिश करने से आंखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर उनचालीस, रोज़ाना दूध में सात से आठ मुनक्का उबाल कर पीने से शरीर में कभी भी पोषण की कमी नहीं होगी। साथ ही कई गंभीर बीमारियां दूर रहती है और दूध और मुनक्का का सेवन करने से दिमाग तेज होता है और तनाव में भी मुक्ति मिलती है। नंबर चालीस, चावल खाकर तुरंत दूध पीने से काली खांसी हो सकती है। नंबर इकतालीस, जी घबराने या सीने में जलन हो दूर करने के लिए नींबू के शिकंजी बनाकर घुट घुट करके पिए, इससे बहुत आराम मिलती है। नंबर बयालीस, अगर आपको पेट में तेजाब बनने की समस्या है तो रोज़ाना सुबह खजूर खाया करें, इससे बहुत फ़ायदा मिलता है। नंबर तैंतालीस, दही के ऊपर वाली पानी लीवर को साफ करता है। दिन में एक गिलास दही का पानी ज़रूर पीना चाहिए। दोस्तों, आज की जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ।